Hello everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium. My name is Vedant Singh and I am your English educator. So my dear students, मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए class 12 English Bihar board the artist Shiga Naoya chapter 6 explanation part 1। तो ये चैप्टर एक आर्टिस्ट पर बेस्ड है और हम जानेंगे कि वह आर्टिस्ट कौन है इस चैप्टर में। So without wasting our time चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले चैप्टर को स्टार्ट करने से पूर्व एक बार हम लोग जान लेते हैं ऑथर के बारे में। शिगा नाओया 1883-1971। अब यहां पर ब्रैकेट में क्या दिया है, यहां पर ईयर दिए हैं, ठीक है, वह कब पैदा हुई और कब उनकी मृत्यु हुई। Is a celebrated Japanese short story writer of the twentieth century. अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पर एक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण बात जो है वो कही गई है और वह यह है कि वह एक जापानीज शॉर्ट स्टोरी राइटर है, ठीक है। तो यानी अगर आप लोगों से प्रश्न पूछा जाता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में और आप लोगों को वहां पर दे दिया गया कि जापानीज, अमेरिकन इस तरह से बनाया जा सकता है, तो आप लोग क्या चूज करोगे? जापानीज। क्यों? क्योंकि शिगा नाओया जो है वह एक जापानीज शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं। अब आप लोगों को पता होना चाहिए शॉर्ट स्टोरी का मतलब क्या होता है। देखिए, जब हम बात करते हैं शॉर्ट स्टोरी की, तो शॉर्ट स्टोरी का मतलब होता है लघु कथाएं। बहुत छोटी-छोटी कहानियां लिखी जाती हैं लोगों के मनोरंजन के लिए। तो वे भी क्या करते थे, वे भी छोटी-छोटी कहानियां लिखा करते थे। और वह किस समय के शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं? देखिए, ट्वेंटियथ सेंचुरी है ना, ट्वेंटियथ सेंचुरी के, यानी अभी अभी के हैं वह। He wrote very sensitively about his people and their culture. जब हम उनकी बात करते हैं तो उन्होंने बहुत संवेदनशीलता पूर्वक क्या किया, लिखा है अपने कल्चर के बारे में, अपने लोगों के बारे में। यहां पर दिया है कल्चर यानी संस्कृति। अब स्वाभाविक है वह जापान के हैं, तो आपको पता ही होगा कि जापान के लोग जो होते हैं वो बहुत विनम्र और बहुत ज्यादा प्यारे लोग होते हैं। अब वे लोग क्या करते हैं, वे लोग हमेशा अपनी संस्कृति को बहुत ध्यान देते हैं। हम लोगों ने दो पावर का नाम सुना होगा, एक हार्ड पावर होती है, एक सॉफ्ट पावर होती है। तो सॉफ्ट पावर जो है उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि वे लोग अपने कल्चर, अपने ट्रेडिशन, इन सब पर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। तो यहां पर उन्होंने बहुत संवेदनशील होकर अपने कल्चर, अपने लोगों के बारे में शॉर्ट स्टोरीज में बताया है। The artist unfurls before us the world of talented Japanese boy.
अब जो the artist है ना, ये जो पर्टिकुलरली आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो टाइटल दिया है, ये जो शॉर्ट स्टोरी है, कहीं ना कहीं क्या ओपन कर रही है, ये खोल रही है। क्या खोल रही है ना, एक दुनिया खोल रही है before us the world of talented Japanese boy ना। ये क्या कर रही है, artist unfurls before us the world of talented Japanese boy, यानी एक दुनिया जो है एक जापानीज बॉय की, उसको वो यहाँ पर दिखा रही है, उसको ओपन कर रही है। यानी यहाँ पर एक लड़का होगा जो कि बहुत प्यारा सा है और वही हमारे इस पूरी स्टोरी का प्रोटैगनिस्ट है ना, मतलब मेन हीरो जो है इस स्टोरी का वही है। हम जानेंगे क्या नाम है। क्योंकि वह एक जापानीज बॉय है और बहुत ज्यादा टैलेंटेड है, तो ये जो पूरी की पूरी स्टोरी है वो कहीं ना कहीं उसी के बारे में बताने वाली है। अब देखिए यहां पर नाम क्या दिया है, सेबी, ठीक है। इसका नाम आपको हमेशा याद रखना होगा और इसका नाम है सेबी। It shows how the adult world often causes damage to such talents. अब जब हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे, यानी ये जो स्टोरी है पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर स्टोरी में एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो है वो बताई गई है, और वह यही है कि इसमें दर्शाया गया है, it shows how, यानी किस तरह से जो एडल्ट वर्ल्ड है, यानी जो एल्डर लोग होते हैं, जो बड़े विकसित लोग जो होते हैं ना, एडल्ट 18 इयर्स के अबव के लोग को एडल्ट लोग कहा जाता है। तो कैसे बड़े लोग, एडल्ट लोग क्या करते हैं, अक्सर, ऑफन का मतलब होता है अक्सर, डैमेज करते हैं किनको, इन तरह के टैलेंट्स को। यानी ये जो बच्चा है बेसिकली, इस बच्चे में बहुत टैलेंट है। तो इस स्टोरी में हम देखने वाले हैं कि मेन बात क्या है, किस तरह से उसका टैलेंट जो है रुइन होता है, बर्बाद होता है, कैसे लोग उसको परेशान करते हैं। कहीं ना कहीं ओवरऑल ये जो पूरी स्टोरी है इसी की ओवरऑल घूमेगी। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर शिगा जी के बारे में जानकारी प्राप्त हो गई होगी और यहाँ पर उनकी एक बहुत प्यारी सी तस्वीर है जो कि आप देख पा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर का explanation part without wasting any time. अब यहां पर देखिए क्या दिया है, एक्सप्लेनेशन। अब आप बोलोगे सर एक्सप्लेनेशन क्यों है इंपॉर्टेंट? ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है ताकि हम लोग क्या कर सकें, बहुत अच्छे तरीके से चीजों को समझ सकें। अगर समरी से ही सब कुछ समझ में आ जाता तो बात ही क्या थी। एक्सप्लेनेशन करने से क्या होता है, अगर एग्जाम में कोई पैसेज, कोई पैराग्राफ आ जाए या कोई क्वेश्चन बन जाता है तो हम इजीली उसको सॉल्व कर पाते हैं, समझ पाते हैं। तो यहां पर देखिए क्या दिया है। अब यहां पर दिया है Sebi's parents knew that he often went out to buy himself gourds. He got them for a few cents and soon had a sizable collection. अब यहां पर ना बहुत बहुत अच्छे तरीके से स्टोरी की शुरुआत हुई है।
यहाँ पर हमारा जो मेन हीरो है, है ना, जो बच्चा है मैं उसको हीरो बुला रहा हूं, ठीक है, टैलेंटेड लड़का है, उसका नाम है सेबी, ठीक है। तो सेबी जो है, सेबी की जो पिता हैं, मतलब माता पिता को जब पेरेंट्स कहते हैं, तो सेबी के जो पेरेंट्स हैं उनको पता था। देखिए पास्ट टेंस में न्यू का उपयोग हुआ है, न्यू है, यहाँ पे नो नहीं यूज हुआ है, न्यू है। That he often went out, वह अक्सर क्या किया करता था, जाया करता था, टू बाय हिमसेल्फ गॉड्स। अब देखिए गॉड्स, अब इसको ना एस लिखा है लेकिन हमको ज निकालेंगे, गॉड्स। अब आप बोलोगे सर ये गॉड्स क्या होता है? देखिए गॉड्स जो है ना, अगर मैं ध्यान देकर आपको बताऊं तो यहां पर आप लोगों ने देखे होंगे कि बहुत सारे ऐसे पत्तेदार, बेलदार ना, ये जो बेलें होती हैं इस तरह की, चलो आपको समझाता हूं अच्छे तरीके से समझ में आएगा। क्या होता है, ये बेले जैसी कुछ पत्ते होते हैं, उनमें ना कद्दू उगता है इस तरह से ना, इस तरह से कद्दू उगा करता है, उसको ही हम गॉड्स कहते हैं ना, गॉड्स। तो यही चीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है समझने वाली। तो यहां पर एक कद्दू की बात हो रही है। He got them for a few sen. अब यहां पर ना जो सेबी के पेरेंट्स हैं ना, उनको ये पता था कि जो अक्सर है ना उनका बच्चा क्या किया करता है, कद्दू खरीदा करता है खुद से। यानी यहां पर जो सेबी है ना, सेबी को कद्दू से बहुत प्यार है। तो यहां पर आप एक बात ध्यान रख लो कि जो सेबी है, ठीक है, सेबी को मैं एस बना देता हूं, ठीक है, तो सेबी जो है ना क्या करता है, पसंद करता है किसको, कद्दू को, ठीक है, कद्दू से उसको बहुत प्यार है। तो आप इस रिलेशन को आप समझ लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका जो संबंध है कद्दू के साथ वो बहुत ज्यादा घनिष्ठ है। जैसे हमारे दोस्त होते हैं ना, हम अपने दोस्तों से बहुत प्यार करते हैं, उनको बहुत स्नेह करते हैं, वैसे ही जो सेबी है उसके लिए कद्दू उसका दोस्त की तरह है। आप ये कह सकते हो उसका साथी, उसको बहुत अच्छा लगता है कद्दुओं के साथ रहना, है ना, आप बोल सकते हो। तो यहां पर उसी की बात हो रही है। He got them for a few sen. अब यहां पर क्या दिया है, ही गॉट देम, वो लेकर आया था उन्हें, ठीक है, फॉर अ फ्यू सेन। अब कुछ, अब अगर यहां पर रुपए होता तो हम समझ जाते, लेकिन यहां पर दिया है सेन। अब यहां पर ना करेंसी जो है, जापानीज करेंसी को हम क्या कहते हैं, सेन कहते हैं। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, आप लोग मत जानिएगा कि अ फ्यू रुपीज, थोड़े से पैसे मिले, हाँ पैसा है, लेकिन यहां पर सेन है, हम रुपीज यूज नहीं करेंगे। जो जापान के लोग हुआ करते हैं वे लोग अपनी करेंसी को सेन कहकर पुकारते हैं। तो यहां पर इसी की बात की जा रही है। तो वो क्या करता है, कुछ सेन, कुछ सेन को यूज करता है, यानी कुछ करेंसी जो वहां की जापान की होती है इस पैसे के माध्यम से वो बहुत सारे है ना, वो क्या करता है, कद्दू का कलेक्शन कर लेता है। तो यहां पर क्या दिया है, soon had a sizeable collection. Sizeable collection का मतलब क्या है, बहुत सारा कलेक्शन कर लेता है वह किसका, कद्दुओं का, ठीक है। तो यहां पर वो क्या करता है, सेन के माध्यम से कद्दुओं को खरीदता है।
When he came home, अब जब वो घर आया था, came home, he would first bore a neat hole in the top of the gourds and extract the seeds. अब देखिए वो क्या करता है, he would first bore a neat hole in the top of the gourd. अब यहां पर ये कहा जा रहा है जैसे ही वो घर आया तो उसने क्या किया था, सबसे पहले ही first bore a neat hole, उसने क्या किया, बोर किया, यानी एक छोटा सा छेद किया। किस पर छेद किया, किस पे, हमारे कद्दू के ऊपर। एंड एक्सट्रैक्ट द सीड्स, और क्या किया, ले लिया। एक्सट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, ले लेना। तो उसने क्या करा, एक्सट्रैक्ट किया। क्या एक्सट्रैक्ट किया, पूरे की पूरी जो हमारी क्या कहनी चाहिए, जो सीड्स होती हैं ना, बीज, जिनको हम बीज कहते हैं, उनको क्या करा उसने, ले लिया। तो यहां पर उसने कुछ नहीं किया, उसने बोर किया। बोर मतलब यहां पर इसका मतलब यही है, बोर का मतलब ये होता है कि यहां पर उसने क्या करा, छेद किया इस तरह से ना कद्दू के अंदर, और उसके अंदर से ना बहुत सारे छेद ऐसे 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 करके निकाल लिए, उल्टा करके ऐसे ऐसे ऐसे। तो क्या हुआ कि इस तरह से उसका कद्दू जो है वो खाली हो गया। तो यही चीज जो है उसकी बहुत अलग बात है, कहीं ना कहीं आप समझ सकते हो वो थोड़ा टैलेंटेड है। तो यहाँ पर इसका यही टैलेंट है, कहीं ना कहीं वो कद्दुओं के साथ बहुत ज्यादा मिला जुला रहता है, बहुत उसको इंटरेस्ट रहता है उनके साथ खेलना, उनके साथ थोड़ा ना, आप लोग छोटे बच्चों को देखते हो जैसे टॉयज को वो यूज करते हैं, खिलौने को लेकर आते हैं और खिलौने को काटते हैं, कुछ ना बारबी डॉल को आपने देखा होगा, लोग बारबी डॉल को सजाते हैं, है ना, गुड्डा गुड्डियों की शादी कराते हैं। तो कहीं ना कहीं उसका भी कुछ इंटरेस्ट है कद्दुओं के साथ। अब यहां पर दिया है next he apply tea leaves to get rid of the unpleasant gourd smell. अब क्या होता है ना, जो कद्दू होता है हमारा, उस कद्दू के अंदर से ना बहुत गंदी महक आती है, ठीक है। अब जब आपने कद्दू को छीला, ऊपर से बोर किया, होल किया, होल करके आपने उसके छेद निकाले, तो एक अजीब सी स्टिंकी स्मेल आती है। तो वो क्या करता है, ही अप्लाई टी लीव्स ना। अब आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग जो चाय पीते हैं ना प्रतिदिन, तो चाय किससे बनती है, जो आपकी चाय की पत्ती होती है उसको सुखाते हैं, तो उसी पत्ती का उपयोग करता है ना, लीव्स लेकर आता है ना, और उससे क्या करता है, जो कद्दू है, कद्दू की ना अच्छी सफाई करता है। And to get rid of the unpleasant, तो वो क्या करता है, अप्लाई करता है, मतलब उसके ऊपर लगाता है, to get rid of the unpleasant gourd smell, यानी वो बचा जा सके, get rid of the unpleasant, मतलब निकल सके, वो बच सके किससे, उस अनप्लेजेंट, किससे, बुरी सी जो महक है उसको वो क्या कर सके, उससे बचा सके, है ना, हटा सके, गेट रिड ना, हट सके। ही then fetched the sack, इसके बाद वो क्या करता है, He then fetched the sake which he had saved up from the dregs in his father's cup and carefully polished the surface. अब क्या होता है ना, सरफेस सतह को कहते हैं। सरफेस किसको कहते हैं? सतह को हम सरफेस कहते हैं। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब वो क्या करता है ना, फेच्ड का मतलब होता है कभी कभी आप इसको छीनना भी कह सकते हो या ले लेना, ठीक है। तो वो क्या लेता है, he then fetch the sake. अब वो क्या करता है, सेक को ले लेता है। अब ये सेक क्या होता है, आप बोलोगे ना सर ये सेक क्या है। देखिए सेक क्या है, एक जापानीज ड्रिंक है जो कि राइस से बनी होती है। अब मैंने और आप लोगों ने तो कभी भी जापानीज जो <laughs> जो जापानीज राइस ना, जापान में आपने देखा होगा कि राइस वगैरह उगते हैं ना, तो वो लोग क्या करते हैं ना, बेसिकली उन लोगों का तौर तरीके बड़े अलग है। अपन लोगों ने तो कभी भी राइस का शरबत नहीं बनाया होगा, चावल को कूट के, ऐसा कुछ प्रक्रिया मुझे तो नहीं पता, आपको पता हो तो बताइएगा। तो वहां पर ना चावल को कूट के अच्छे तरीके से उसका ड्रिंक बनाई जाती है। तो वो क्या करता है, उसी को ले लेता है, छीन लेता है, रख लेता है अपने पास, लेकर आ जाता है। Which he had saved up from the dregs, जिसको वो क्या करता है, जिसको उसने बचाया था। कहां से बचाया था? Last few drops left in the glass, है ना, जो ग्लास होगा अब वो खत्म होता है, आप आप लोग जानते हैं, लोग उसको उपयोग करते हैं। तो उसने देखा होगा कि बचा हुआ ग्लास है तो उसमें कुछ ड्रॉप्स बची हुई हैं ना, तो लीज है, कुछ बचा कुचा जो उसके अंदर बच्चे कुछ जो नीचे की सतह होती है ग्लास की, इस तरह आप इमेजिन कर सकते हो। तो यहां से जो ड्रग्स है वहां से वो क्या करता है, सेक जो है वो निकाल लेता है, ले आता है। ठीक है, बहुत कंजूस तो नहीं है लग सकता है यहाँ पर, आप ऐसा विश्वास तो नहीं कर सकते, लेकिन वह इतना कंजूस तो नहीं है, लेकिन तब भी उसको शायद मम्मी पापा मना करते हों या हो सकता है उसके पास कुछ हो ना, अवेलेबल ना हो, इसलिए वो बच्चा कुछ चीजें लेकर आता है, शायद बच जाता होगा घर पे। ठीक है, तो उस चीज को वो लेकर आता है, जो बचा कुचा हमारा शरबत जो है, जो चावल से बनाया है, जो सेक है, उसको वो लेकर आता है जिसको उसने बचाया है। In his father's cup and carefully polish the surface, जो उसके पिताजी, अब वो कहां से लेकर आता है, ये जो सेक है उसे तो पॉलिश वगैरह वो करेगा, सब कुछ करता है वो, लेकिन अब वो क्या कर रहा है, वो अपने पिताजी के कप में से लेकर आया। ये तो पता चल गया है ड्रग्स नहीं, बच्चा कुचा जो नीचे की सतह है वहां से वो लेकर आ रहा है, लेकिन वह उसके पिताजी के कप की है ना, उनके पिताजी पीते होंगे, अब वो छूट गया होगा थोड़ा सा, तो छूटा हुआ जो पर्टिकुलर पार्ट है, जो ड्रिंक है, उसको वो निकाल लेता है। And carefully polish the surface, और बहुत केयरफुली, अब केयरफुली का मतलब क्या होता है, बहुत अच्छे तरीके से ना, बहुत प्यार से वो क्या करता है, पॉलिश करता है, किसको, सरफेस को। यानी आप लोग खुद सोचिए, आप लोग जब छोटे थे तो आप लोगों ने कभी सोचा होगा कि आप लोग कद्दू के साथ ऐसा करोगे। ये बच्चा है ना टैलेंटेड, स्वाभाविक है, कितना टैलेंटेड बच्चा है, इसके हाथ में ना कद्दू लग जाए तो कद्दू की तो वो क्या करेगा ना, आप लोगों के हाथ में लग जाए तो आप तो काट पीट के खा लोगे, लेकिन इस बच्चे के लिए कद्दू का महत्व जो है ना वो कहीं ना कहीं बहुत अलग है।
तो वही चीज जो है यहाँ पर बताई गई है कि कितना टैलेंटेड बच्चा है। तो अभी तक यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि यहाँ पर बताया क्या जा रहा है। यहाँ पर एक बच्चा है जिसका नाम सेबी है और सेबी नाम का जो बच्चा है उसको कद्दू से बहुत लगाव है। तो उसके पेरेंट्स के अनुसार वो क्या करता है, जो बच्चों के जो सेन है यानी उसके पास जो पैसा होता है जापानीज करेंसी, उसके द्वारा बहुत सारे क्या करता है, कद्दुओं को खरीद लेता है। और कद्दुओं को खरीदने के बाद वह क्या करता है, उनको अपने पास कलेक्शन बना के रखता है। और जब कभी भी उसके पास समय होता है तो वो क्या करता है, उसमें छेद करता है। छेद करने के बाद उसके अंदर के बीजों को निकाल कर फेंक देता है। और उसके बाद वो क्या करेगा, अगर उसके मम्मी पापा कुछ पी रहे हैं ना, मान लीजिए उनके पास सेक है, उसको पी रहे थे, वो कुछ बच गया, तो वहां से उसकी जो ड्रग्स है, जो बचा कुचा जो पर्टिकुलर पानी है उसको निकाल कर वो क्या करता है, ओवरऑल जो पूरा जो आपका कद्दू है उसकी अच्छी तरीके से सफाई करता है, उसके ऊपर लेप लगाता है। तो ओवरऑल यहां पर यही बताया गया है। तो मुझे नहीं लगता आपको कोई डाउट होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर सेकंड पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है। यहां पर दिया है Zevi was passionately interested in gods. अब देखिए पैशनेटली, पैशनेटली इसका मतलब होता है कीनली, फर्वेंटली। अक्सर तौर पे लोग बहुत जोशीले तौर पे ना, बहुत जोश के साथ, बहुत इंटरेस्ट है ना उसके अंदर, तो बहुत फर्वेंटली, बहुत जोशीली तरीके से वो इंटरेस्टेड है किसमें, गॉड्स में ना। अब देखिए लोगों का पैशन होता है कि यार मेरे को तो ये काम करना ही है क्योंकि ये मेरा पर्टिकुलर क्या है, पैशन है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग म्यूजिक में अपनी लाइफ या करियर बनाते हैं। क्यों बनाते हैं? क्योंकि इसके पीछे कारण सिर्फ एक ही है और वो है पैशन, कि मुझे ये कर कर दिखाना है। तो उसके अंदर भी पैशन है, हाँ? और यहां पर बताया गया है इंटरेस्ट के बारे में ना, पैशनेटली इंटरेस्टेड इन गॉड्स, यानी बहुत ज्यादा कीनली वह क्या है, उसमें बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेता है, किसमें, उन कद्दुओं में। अब देखिए यहां पर क्या दिया है, one day as he was strolling along the beach. अब बोलोगे सर ये आप तो यहां पर हार्ड वर्क, हार्ड वर्ड जो है वोकेबुलरी स्टार्ट हो गई, ये लोग इतनी कठिन कठिन शब्द क्यों देते हैं? तो my dear students यहां पर ना क्या है कि ये इंडियन के इंडियन राइटर नहीं है, ये बाहर के राइटर्स हैं और खास के जापान के हैं। तो क्या होता है, बाहर के राइटर्स जो होते हैं वो लोग जो लैंग्वेज यूज करते हैं उसको ही इस तरह से यहां पर लिख देते हैं। अब यहां पर स्ट्रॉलिंग का मतलब होता है टहलना। तो वो क्या करता है ना, एक दिन की बात है, one day as he was strolling along the beach ना, वो बीच में क्या कर रहा था, घूम रहा था, स्ट्रॉल कर रहा था। Absorbed in his favourite subject he was startled by an unusual sight, है ना। अब देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, absorbed in his favourite subject. अब एब्जॉर्ब्ड का मतलब क्या होता है, मान लो आप कोई काम कर रहे हो और उसमें ना मग्न हो गए, तो उसका जो फेवरेट सब्जेक्ट है ना वो क्या है, कद्दू। तो कद्दू को लेकर ना वो बहुत ज्यादा क्या है, पॉजिटिव है, ऑब्सेसिव है, तो वो उसी में ना खोया हुआ था। ही वॉज स्टार्टल्ड, स्टार्टल्ड का मतलब होता है आश्चर्यचकित हो जाना। तो वो क्या है ना, आश्चर्यचकित हो गया जब वो बीच में घूम रहा था, तभी ना उसकी नजर पड़ी। अनयूजुअल साइट का मतलब होता है अचानक से उसको देखने को मिला। ही कॉट अ ग्लिम्स, उसने क्या करा, उसने पकड़ा था। कॉट का मतलब क्या होता है, पकड़ना था। अ ग्लिम्स ऑफ द बॉल्ड ना, अब बॉल्ड का मतलब क्या होता है, गंजा, है ना, इनलॉन्गेटेड हेड। उसने देखा कि एक बड़ा लंबा चौड़ा सा इनलॉन्गेटेड गंजा सा एक टकले आदमी का सर जो है ना, आप टकला बोल सकते हो, है ना, गंजा कह सकते हो, तो मैं तो यहाँ पर गंजा वर्ड उपयोग करूंगा, ठीक है, दोनों वर्ड्स को उपयोग किया जाता है। तो यहां पर हमने क्या देखा, वहां पर उस बच्चे ने देखा कि एक गंजा आदमी जो है, ठीक है, elongated head of an old man hurrying out of one of the huts by the beach ना। अगर हम ध्यान दें तो अब यहां पर बच्चे को इतना ध्यान में नहीं है, लेकिन यहां पर यह बताया जा रहा है कि कहीं ना कहीं वो देखता है कि बीच से कोई बहुत जल्दी जल्दी अपने घर के बाहर निकल रहा है, यानी बीच में किसी का घर है और वहां से क्या है कि वो निकल रहा है। तो उसकी जल्दी जल्दी निकलने में क्या, उसका जो सर है, जो उसके पास बाल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस उसका सर दिख रहा है लंबा लंबा सा, तो वो थोड़ा सा ना उसको देखकर कंफ्यूज हो गया। व्हाट अ स्प्लेंडिड गॉड ना, वो बोलता है कितना भव्य ये गॉड है। अब देखो जैसे कि बीच, अब ये घर है, ठीक है, अब घर में ना आप देख सकते हो ऐसा घर होता है। अब ये घर से ना मान लीजिए फेंसिंग लगी है, मान लीजिए, तो अब यहां से ना कोई निकल रहा है, अब उसका सर ही दिख रहा है इस तरह से, तो ना उसको लगा कि ये जो ये जो चीज है ना जो शाइन कर रही है, जो अलग से दिख रही है, कहीं ना कहीं ये ऐसा तो नहीं है कि ये हमारा कद्दू तो नहीं है, क्योंकि कोई निकल रहा है। अब वो दूर से देख रहा है, बीच से कोई टहलता हुआ निकल रहा है, बीच में वो खुद भी टहल रहा है, तो कहीं ना कहीं सीन इस तरह से क्रिएट हो गया है कि यहां पर हम ऑब्जर्व करते कि कोई निकल रहा है तो उसको यहां पर ऐसा लग रहा है कि जो जिसके पास बाल नहीं है, हो सकता है कि वह पर्टिकुलर चीज जो है आदमी को वो क्या समझ लेता है, कद्दू समझ लेता है, ठीक है। तो वो कहता है कितना प्यारा सा, कितना भव्य गॉड है। दो सेबी है ना, थॉट सेबी, ऐसा सेबी ने सोचा था। The old man disappeared from sight, और अचानक से जो बुढ़ा आदमी होता है वो उसकी आंखों के सामने से गायब हो जाता है। Sight wagging his bald pine pate. अब यहां पर वैगिंग का मतलब होता है मूव करना। वो क्या करता है, अपने जो गंजा सा बड़ा लंबा सा पाइन सा जो उसका खोपड़ी है, पेट, पेट को हम खोपड़ी बोलते हैं, हेड बोलते हैं, ठीक है, उसको वो हटा देता है वहां से। अब जब तक वो वहां पर था, निकल रहा था, तो ऐसा लग रहा था कि वहां पर कोई प्यारा सा क्या है, कद्दू है। लेकिन अब क्या हुआ, अब यहाँ पर यह बात क्लियर हो गई कि कहीं ना कहीं ये कद्दू तो नहीं है। So only then did Sebi realise his mistake. और तब ही जो सेबी है वो अपनी मिस्टेक को ना बहुत अच्छे तरीके से रियलाइज करता है। उसको पता चल जाता है कि जो आदमी है ना वो ओल्ड आदमी है। हमें तो ऐसा सोच रहा था कि वहां पर रखा है कद्दू। अब स्वाभाविक है कोई टकला या कोई गंजा आदमी वहां से निकलता है तो क्या होगा, वो आपको भी डाउट होगा अगर आप दूर से देखो, है ना। आप अगर यहां पर खड़े हो, यहां खड़े हो और कोई घर है ये, ठीक है, मैंने बताया कि यहां पर अगर कुछ ऐसा लगा हुआ है, बीच है, पूरा सीन है और कोई यहां से निकल रहा है, उसका आधा सिर ही दिख रहा है, ठीक है, तो आपको लगेगा ना कि हो सकता है शायद कोई चीज हो, लेकिन जब वो यहां पर आ गए तो पूरा दिख गया वो कि ओवरऑल हाँ हाँ ये तो एक ओल्ड आदमी है। तो ऐसे ही कुछ सीन रहा होगा बीच में जब वो निकल रहा है बहुत जल्दी जल्दी में। तो यहां पर यही बात बताई गई है। वैगिंग का मतलब होता है हिलना, ठीक है, मूव करना। सो सेबी रियलाइज हिज मिस्टेक, सेबी को ना उसकी जो मिस्टेक है वो रियलाइज हो जाती है। He stood there laughing loudly to himself, और इतना ठहाके लगा के हंसता है, हा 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 करके। क्यों? क्योंकि इसको पता चल जाता है कि वो उसकी मिस्टेक है। He laughed all the way home, और ना वो क्या करता है, हंसता हुआ हंसता हुआ घर की ओर जाता है। यानी यहां पर क्या हुआ, जो हमारा प्यारा सा बच्चा है सेबी, एक बार टहलता हुआ निकल रहा था, और बच्चों का दिमाग जो होता है ना, अगर कहीं लग जाए तो उसी में लगा रह जाता है, स्ट्रोल ना, तो कहीं ना कहीं वो टहल रहा था, टहलते टहलते उसने देखा बीच में किसी का घर है, वहां से कोई गुजर रहा है, और उसको ये समझ में नहीं आया कि शायद वो कोई आदमी है। उसको लगा कि वहां पर ना किसी का सर जो है वो कहीं ना कहीं उसको एक उसकी तरह लगा, कद्दू की तरह लगा, तो वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो गया। लेकिन जैसे ही वो आदमी वहां से निकलता है तो उसको क्या महसूस होता है कि वो हंसने लग जाता है। इसलिए हंसने लग जाता है क्योंकि उसको महसूस हो गया था कि ये एक आदमी है और ये किसी का सर है, तो उसको कंफ्यूजन के कारण हंसी आ जाती है। तो मुझे लगता है कि यहां पर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलिए थर्ड पैराग्राफ में आते हैं। Whenever he passed a grocery ना, अब आप लोगों को पता होना चाहिए ग्रोसरी क्या होता है। ग्रोसरी किराने की दुकान होती है, तो वहां से जब भी वो निकला करता था, अ क्यूरियो शॉप, और साथ में क्यूरियो शॉप का मतलब क्या होता है कि ऐसी शॉप जहां पर लोग क्या करते हैं, जहां पर जाके लोग खिलौने खरीदा करते हैं ना, क्यूरियो शॉप का मतलब वह होता है। कन्फेक्शनर्स और इनफैक्ट एनी प्लेस ना, तो जब वो कभी भी कोई भी ग्रॉसरी यानी किराने की दुकान हो गया, क्यूरियो शॉप हो गया, खिलौने की दुकान, या कन्फेक्शनर्स ना, या कोई ऐसी दुकान कन्फेक्शन, अब कन्फेक्शनर का मतलब हलवाई की दुकान ना, हलवाई, तो कोई भी ऐसी दुकान जहां पे कोई स्वीट बेचा करता है ना, उसको कन्फेक्शनर्स शॉप भी कहते हैं। सो और इनफैक्ट एनी प्लेस ना, तो ऐसी जगहों से जब वो गुजरता है या तथ्यात्मक रूप में कोई भी ऐसी और जगह से अगर वो गुजरता है, है ना, तो प्लेस दैट सोल्ड गॉड्स ना, तो और in fact any place that sold gods, यानी ऐसी जगह से गुजरता है जहां पर ये तो पर्टिकुलर जगह है ही, और साथ ही साथ ऐसी जगह है जहां पर कद्दू को बेचा जाता है। तो he stood for a minutes, वो क्या करता है, थोड़ी देर के लिए वहां पर खड़ा हो जाता है।
ऑन एंड, एकदम आखिर में वो खड़ा हो जाता है। His eyes glued to the window, और उसकी जो आंखें होती है ना वो एकदम चिपक जाती है। किससे? विंडो से। अप्रेजिंग द प्रीशियस फ्रूट, यानी अब देखो जैसे ही अब यहां पर ना क्या हो रहा है, एक्चुअली जो हमारा बच्चा है ना वो क्या करता है, अलग-अलग जगहों से गुजरता है। अब खास कर स्ट्रीट की बात हो रही है तो स्वाभाविक स्ट्रीट में किराने की दुकान होगी, है ना, वहां पर आप देख पाओगे बहुत अच्छे तरीके से कि टॉयज की दुकान भी होती है, कुछ कन्फेक्शनर्स की दुकान भी होती है, हलवाई की दुकान होती है। तो वहीं पर कुछ दुकानें ऐसी भी होती हैं जहां पर कद्दू बेचा जाता है। तो वो ना उन सभी दुकानों को देखता हुआ निकलता है और खासकर कद्दू की दुकान पर उसकी ध्यान रहता ही है, और वहां पर उसकी विंडो पर उसका ना दिमाग जो है कहीं ना कहीं चिपक जाता है। कहीं ना कहीं आप कैसे उसकी आंखें, सॉरी ना, उसकी आंखें जो है वो कहीं ना कहीं चिपक जाती, ग्लू हो जाती है। इसका सेंस यहां पर ये नहीं कि चिपक गई, उसने आंखें निकाली और लगा दी, ऐसी नहीं, यानी वो अट्रैक्टेड हो जाता है बहुत ज्यादा। अप्रेजिंग द प्रीशियस फ्रूट, और अप्रेजिंग का मतलब क्या होता है? असेसिंग, रिव्यूइंग, है ना। अब जो उसका प्यारा सा फ्रूट है, जो उसका प्यारा सा फल है, उसको देखकर क्या होता है, उसके मन में लालच उठता है, वो उसको बहुत ज्यादा क्या करता है, रिव्यू करता हुआ वहां से निकलता है। ठीक है, अब आप लोगों को भी मान लीजिए, आप यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लो, चलो इसको मैं समझाता हूं इस तरह से ताकि और क्लैरिटी आ जाए कि मान लो कि आप लोग हैं, ठीक है, आप में से कोई बच्चा जिसका नाम क्या है, मान लेते हैं राहुल है, ठीक है, राहुल है। तो राहुल जो है कहीं ना कहीं राहुल को क्या पसंद है, राहुल को पसंद है चॉकलेट्स ना, चॉकलेट्स जो है राहुल को बहुत पसंद है। अब चॉकलेट्स की दुकानें होती हैं बहुत सारी, तो राहुल क्या करता है, अपने घर से निकलता है निकलता है और जब वो देखता है चॉकलेट की दुकान को तो उसके ध्यान जो है ना वहीं पर लग जाता है, इतना ज्यादा लग जाता है उसका ध्यान कि उसके बाद ध्यान हटा ही नहीं पाता। और कहीं ना कहीं क्या होता है, वो सोचता है, रिव्यू करता है कि चॉकलेट कैसी होगी, किस तरह की होगी, क्यों? क्योंकि उसका उसमें इंटरेस्ट लगा हुआ है। तो यहां पर बात हो रही है पसंदीदा चीज की, इंटरेस्ट हमारा कहां पर लगता है, जहां पसंदीदा चीज होती है। तो यहां पर भी जो हमारा सेबी है ना, सेबी जब भी कोई दुकान से गुजरता है, खास के जहां पर कद्दू को बेचा जाया करता था, तो वहां पर उसका दिमाग बहुत ज्यादा या उसकी आंखें जो है वहां पर अट्रैक्टेड हो जाती हैं। ऐसा लगता है जैसे वो असेस कर रहा है, रिव्यू कर रहा है, अप्रेज कर रहा है चीजों को। ठीक है, तो यहां पर अब हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा फोर्थ पैराग्राफ। यहां दिया है सेबी वॉज 12 इयर्स ओल्ड, जो सेबी है ना अब वो 12 साल का है, and still at primary school, यानी छोटे से स्कूल में पढ़ रहा है। अब देखिए प्राइमरी का मतलब छोटा सा स्कूल नहीं, हम ये कह सकते हैं कि जो छोटे बच्चों का स्कूल जो होता है ना, स्मॉल चाइल्ड जो होते हैं हमारे, प्राइमरी की अगर हम बात करते हैं तो फर्स्ट टू जो फिफ्थ क्लास होती है बेसिकली इसको हम प्राइमरी में लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो छोटे बच्चों का स्कूल होता है वहाँ पर वो पढ़ता है, बहुत छोटा बच्चा है वो, 12 साल का है। आफ्टर क्लास, जब क्लास खत्म हो जाती है, instead of playing with the other children, बजाय दूसरे बच्चों के साथ खेलना, he usually wandered about the town looking for gourds. यानी वो क्या करता है, दूसरे बच्चों के साथ ना खेलने के अलावा वो और सारे काम करेगा, है ना। वो उनके साथ नहीं खेलेगा, वो क्या करेगा, घूमेगा फिरेगा, ठीक है, टाउन में जो उसका शहर है वहाँ पर घूमेगा और देखेगा किसको, वह देखेगा कद्दुओं को। अब कद्दुओं से इतना प्यार है, इतना प्यार तो किसी को नहीं होता, लिटरली इतना प्यार है कद्दुओं के साथ, है ना। आपको भी चॉकलेट से नहीं होगा कि पूरे दिन आपके दिमाग में चॉकलेट ही चले। Then in the evening he would sit cross legged, और शाम के समय वो क्या करता है, अपने आलती पालती अपने पैरों को ना क्या करता है, क्रॉस लेग की तरह एकदम मोड़ लेता है। In the corner of the living room, जो कॉर्नर होता है लिविंग रूम का एकदम, वहाँ पर वो क्या करता है, अपने पैरों को बाँध लेता है एकदम ना, क्रॉस कर लेता है, इस तरह से क्रॉस कर लेता है, है ना। अब देखिए, working on his newly acquired fruit, और क्या करेगा, अब प्यारा सा बच्चा है 12 साल का, तो आलती पालती मार के अपनी आप क्रॉस लेग करके एकदम ऐसे करके कॉर्नर के रूप में बैठ जाता है, और वहाँ पर उसके पास उसका कद्दू होता है, उसके साथ वो वापस चालू हो जाता है। क्या करने लगता है, उसके साथ खेलता है ना, उसके बाद वो क्या है, उस पर काम करता है। अब ये क्या काम करता है, अब एक्वायर्ड का मतलब क्या है, पाना ना, जिसको फ्रूट मिला है, जिसका फल है, जिसका कद्दू है, उसके साथ उसकी वर्कशॉप चालू हो जाती है, है ना, उसके साथ वो अपना मस्त एंजॉय करता है। तो वही चीज है पर्टिकुलरली यहाँ पर हम सेबी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। सेबी की मनोदशा जो है साइकोलॉजिकल तौर पर अगर आप ध्यान दोगे तो आपको ज्ञात होगा कि सेबी जो है वो बहुत बहुत ज्यादा क्या है, टैलेंटेड स्टूडेंट लग रहा है। यहाँ पर आप देख पाओगे कि उसका टैलेंट जो है कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है किसके साथ, टैलेंट जुड़ा है कद्दू के साथ। When he had finished treating it, अब ट्रीटिंग इट मतलब यहाँ पर यह कि जब उसका कार्य जो है ना उसके साथ समाप्त हो जाता है पर्टिकुलरली, तो वो क्या करता है, आगे बढ़ता है। अब फिनिश्ड का मतलब कंप्लीट हो जाना, यानी अब वो जो उसका कद्दू है उसके हाथ में, उस कद्दू के साथ क्या करता है वो ना, आप लोगों को पता है पॉलिश करने का काम। मैंने आपको बताया था कि ग्लास जो बचा कुचा जो पानी है या बची कुची जो ड्रिंक होती है उसको वो लाता है, उससे पॉलिश करता है, तो उसका रोज का काम ये रहता है। तो वो काम जब वो फिनिश कर लेता है, ट्रीटमेंट उसके साथ उसका पूरा हो जाता है। He poured in a little sack, inserted a cork stopper which he had fashioned himself. अब देखिए वो क्या करेगा, जो कद्दू है ना उसमें डालेगा। पोर करने का मतलब क्या होता है? डालना ना, तो वो डालेगा क्या, लिटिल सेक। अब आप लोगों को पता है थोड़ा सा सेक। अब सेक क्या है, यह एक्चुअली ना माय डियर स्टूडेंट्स, इसको आप ड्रिंक मानो, ये एक ड्रिंक है, जापानीज ड्रिंक है जो कि किससे बनी होती है, राइस से बनी होती है। तो उसको वो क्या करेगा, कद्दू में डालेगा और कद्दू में डालने के बाद अब देखो टॉम एंड जेरी में आपने देखा होगा कि पहले समय में लोग क्या करते थे, एक ग्लास होता था, वो ग्लास में ना ऊपर आप उसको कैसे कहते हो कि ड्रिंक की जो बॉटल होती है, बियर की जो बॉटल होती है, उसमें कॉर्क लगी होती है इस तरह की। तो वो जो कॉर्क जो है उस कॉर्क को उसने खुद डिजाइन किया था ताकि जब भी वो कुछ डाले तो उससे उसको बंद कर दे। तो कॉर्क का वो उपयोग करता है, कॉर्क स्टॉपर का यूज करता है, जिसको उसने खुद से बनाया है, फैशन किया है ना, फैशन मतलब खुद से डिजाइन करना। मान लीजिए मैंने खुद ही एक पेन डेवलप किया, खुद ही बनाया, बहुत प्यारा सा सजाया धजाया, तो मेरे तरफ से वो क्या है, फैशन हो गया। Wrapped it in a towel. अब देखिए यहां पर हम ध्यान दें तो तौलिया जानते हैं ना आप लोग, तो यहां पर पर्टिकुलर इस वर्ड का मतलब तौलिया होता है। तो रैप्ड का मतलब क्या होता है, लपेटना। तो वो क्या करता है, लपेटता है टॉवल से उसके प्यारे से पंपकिन को, या आप बोल सकते हो जो उसका गॉड है, है ना। तो यहां पर उसको वो क्या करेगा, बहुत बढ़िया तरीके से उसको लपेटेगा। Put this in a tin specially kept for the purpose and finally place the whole thing in the charcoal foot warmer. Then he went to bed. अब यहां पर वो क्या करता है, उसका ना रोज का ये काम है कि वो क्या करेगा, वो ना सबसे पहले तो टॉवल में उसको लपेटेगा। अब आप बोलोगे सर ये तौलिया का उपयोग क्यों करता है? देखिए मान लीजिए कि आप लोगों को भी कोई चीज बहुत पसंद है तो आपकी केयर करोगे ना आप उसकी। अब वो छोटा बच्चा है, हम मान सकते हैं 12 साल का बच्चा बड़ा हो जाता है थोड़ा बहुत, लेकिन अभी भी उसका माइंड थोड़ा बचकाना है, थोड़ा सा हल्का सा एकदम केजी जैसे सेवेंथ के बच्चे तो बहुत होनहार होते हैं, लेकिन वह इतना नहीं लग रहा। तो यहाँ पर ना थोड़ा उसकी साइकोलॉजी अलग है, उसकी साइकोलॉजी जो है ना वो जुड़ी हुई है पंपकिन या हमारे जो गॉड है उसके साथ। अब जो गॉड वर्ड ना पर्टिकुलरली आप ऐसा मान सकते हो कि कुछ ऐसे फल होते हैं ना, बेलदार, आपने बेलें सुनी होंगी ना, लीव्स उगती है उनमें बेलें ऐसी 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 रहती हैं, तो वो बेलों में ना इस तरह के जो फ्रूट्स होते हैं वो उगते हैं। तो यहां पर पर्टिकुलरली उसी की ही बात हो रही है, ठीक है, तो उसको लेकर कंफ्यूज मत होइएगा। अब यहां पर दिया है put this in a tin. अब वो क्या करता है, उसको ना टीन में डालता है, टीन है पर्टिकुलर से बनाया है, उसमें वो डालता है फॉर द पर्पस ना, कुछ कारणवश उसको उसमें डालता है, और उसके बाद आखिरकार वो उसको प्लेस करता है, है ना, पूरा जो पर्टिकुलर उसने सिस्टम जो बनाया है, जो उसने सजाया धजाया है प्यार से अपने पंपकिन को, तो उसको वो क्या करेगा, उसको बड़े अच्छे से क्या करेगा, चारकोल फुट वार्मर में रखेगा। आप लोगों को पता होना चाहिए पहले समय के लोग क्या करते थे, फुट वार्मर होता है जिसमें ना आप लोग ना गर्म करके उसको ना सेकने का काम करते हैं वहां पे, तो उसके अंदर सिकाई वाले जो पर्टिकुलर पार्ट है, एक जो इंपॉर्टेंट उसने एक हम कह सकते हैं कि उसने कुछ बनाया होगा या उसके पास ऑलरेडी रखा होगा, तो उसको वो यूज करता है, उसमें वो क्या करता है, अपने पंपकिन को डाल देता है। अब स्वाभाविक है कि ये तो बहुत अजीब सा बात हो जाएगी, अगर कल वो निकालेगा तो चिपचिपा हो जाएगा, तो वही चीज है। And then he went to bed, और वो क्या करता है, उस वार्मर में डालकर वो क्या करता है, सोने को चला जाता है। As soon as he woke the next morning, जैसे वो सुबह जाग गया था, he would open the tin and examine the gourd. अब क्या करता है वो, जल्दी जल्दी टीन जो है, उसका टीन है ना जिसमें उसने सब कुछ रखा था, हर एक चीज को पैक करके, और फिर उसको भी उसने फुटवेयर में डाल दिया था। तो उससे क्या होता है, वो उसको ना सोचता है कि अब मेरे गॉड का, मेरे कद्दू का क्या हुआ है। The skin would be thoroughly damp from the overnight treatment. अब उसने क्या करा, जो डैम्प, डैम्प का मतलब क्या होता है माय डियर स्टूडेंट्स, डैम्प को आप कह सकते हो कहीं ना कहीं चिकनाहट आ जाना ना। सुबह सुबह आप लोगों ने देखा होगा कि जब आप बाहर जाते हो तो आपने देखा ना ग्रासेस, जो घास होती है वो कितनी ज्यादा चिकनी होती है, है ना। ऊपर आप देखोगे इस तरह की जो लीव्स होती है में थोड़ा सा पानी पानी सा आ जाता है, ड्रॉपलेट्स आ जाती हैं, चिकनाहट आ जाती है, इसको छूकर देखोगे तो वही डैम्प की बात हो रही है। तो जो कद्दू है, जो पर्टिकुलर हमारा फ्रूट है, ठीक है, उस फ्रूट पे चिकनाहट आ जाती है, उसके रात भर का जो ट्रीटमेंट उसके साथ किया गया, तो स्वाभाविक है ना, फुटवेयर में उसने उसको रखा था, गर्म फुटवार्मर में। सेबी वुड गेज, गेज का मतलब होता है देखना, ठीक है, adoringly, adoringly at the at his treasure before tying a string round the middle and hanging it in the sun to dry. मतलब अब यहाँ पर वायर से, स्ट्रिंग के द्वारा बीच में बांधने से पूर्व ही वो क्या करता है ना, सबसे पहले तो वो क्या करेगा, बहुत अच्छे तरीके से देखता है, है ना, एडोर करता है, प्यार से देखता है अपने प्यारे से खजाने को। खजाना क्या है, उसका कद्दू, उसका फ्रूट प्यारा सा, है ना, गॉड। और वो क्या करता है, उसके बाद हैंग करने के बाद बीच से उसको लपेटता है, हैंग करता है ताकि वो सूर्य के रोशनी में आकर ढक जाए अच्छी तरीके से, उस पर सूर्य की रोशनी पड़े। ये सारा काम करने के बाद वो क्या करता है, then he set out for school, और वह स्कूल के लिए निकल जाता है। अब देखिए यहाँ पर क्या दिया है, Sebi lived in harbour town. अब जो सेबी है वो कहीं ना कहीं क्या है, कहीं ना कहीं वो रहता है कहाँ पर, हार्बर टाउन में। अब हार्बर टाउन क्या होता है, देखिए हमारी जब हम हार्बर टाउन की बात करते हैं ओवरऑल, तो ये है एक बंदरगाह वाला शहर है ना, बंदरगाह यानी आप लोग समझ सकते हैं बंदर क्या, कहाँ, कहाँ पर हम बंदरगाह की बात नहीं है, बंदर की बात नहीं हो रही, बंदरगाह की बात हो रही है ना, जहां पर पोर्ट्स वगैरह आप देख सकते हैं। Although it was officially a city, कहीं ना कहीं वह एक शहर ही है। One could walk from one end to other ना, वो क्या कर सकता है, एक जगह दूसरी जगह जा सकता है, है ना। In a matter of 20 minutes, बस 20 मिनट के अंतर्गत आप इधर से उधर हो सकते हो। Sebi was always wandering about the streets and had soon come to know every place that sold gourds and to recognize almost every gourd on the market. अब यहाँ पर क्या दिया है, सेबी वॉज ऑलवेज वंडरिंग, अब जो सेबी है ना वो क्या करता है, हमेशा घूमता रहता है ना, अबाउट द स्ट्रीट्स है ना, हर स्ट्रीट्स में इधर उधर इधर उधर घूमता है। Had soon come to know, उसको अचानक से इस बात के बारे में पता चलता है, every place that sold gourds है ना, उसको हर जगह जो उसको पता है ना वहां पर कि वो वहां का रहने वाला है, तो उसको वहां की हर एक जगह के बारे में पता है ना, गोड्स के बारे में पता है कि कहां पर उनको बेचा जाता है। And to recognise almost every gourd on the market, यानी अब वो क्या करता है, घूमता रहता है, टहलता रहता है, तो उसका एक जर्नल आइडिया जो है वो वहां पे लग जाता है कि कैसे मार्केट में कहां कहां हर एक जगह पे गोड्स को बेचा जाता है, कद्दू बेचा जाता है। अब यहां पर देखिए, he did not care much about the old, है ना, old gnarled peculiarly formed gourds usually favoured by collectors. अब यहां पर देखिए वो ना, अब यहां पर ना हम बात कर रहे हैं किसकी, उन कद्दुओं की जो ना नाल्ड है। अब नाल्ड का मतलब क्या होता है, नाल्ड का मतलब यहां पर होता है जो रिंकल्ड है, ट्विस्टेड है ना, बड़ा बूढ़ा सा अजीब सा है। आप लोग समझ सकते हो कि जब भी हम बात करते हैं कद्दुओं की तो कद्दू ना बड़े अजीब अजीब से होते हैं। तो यहां पर भी एक ऐसी कद्दू की बात हो रही है ओवरऑल। तो he did not care about the old gnarled peculiarly formed gourds, है ना, यहाँ पर जो इस तरह के कद्दू होते हैं जो बड़े अजीब तरीके के फॉर्म में होते हैं उनको बिल्कुल पसंद नहीं करता। यूजुअली फेवर्ड बाय कलेक्टर, बहुत सारे जो कलेक्टर्स होते हैं, अब देखिए हर कलेक्टर की सोच वैसी तो नहीं होगी ना कि हम ऐसा कद्दू खरीदें जो बहुत साफ सुथरा हो, एकदम सिमेट्री में हो, नहीं, वो लोग तो सोचेंगे जैसा कद्दू मिल रहा है वैसा लेकर आ जाएं। The type that appealed to Sebi was even and symmetrical ना, उसको इवन और सिमेट्रिकल कद्दू बहुत अच्छे लगते हैं। यानी इवन सिमेट्रिकल का मतलब क्या होता है, एकदम गोलाकार ना, एक जैसा वेट हो, बढ़िया हो ना, वैसे कद्दू वैसा फल अच्छा लगता है बेलों का। तो यहां पर ओवरऑल हमने देखा कि कितने अच्छे तरीके से जो हमारा प्यारा सा बच्चा है सेबी जो बारह साल का है, उसको कद्दू की परख कितनी अच्छी है। तो यहां पर हमने क्या करा, हमारा जो पार्ट वन है चैप्टर का उसको Cover करा है। हमने इस पार्ट को बहुत सारे अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया है। आप लोगों को ये पहला चैप्टर जो ये चैप्टर का आप देख पा रहे हैं आर्टिस्ट जो है चैप्टर नंबर सिक्स, इसका पार्ट वन यहां पर प्रोवाइड किया गया है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, अब आप लोगों को मैं एक और अन्य जानकारी यहां पर देना चाहूंगा और वह यह है कि हमारे पास सारे टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है। हम आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन देते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। और आप हमारे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आप लोगों का धन्यवाद।